और सारे गुण किसी किसी पशु में मिलते हैं एक समान।
जो वो सही।
हर पशु में ये गुण नहीं मिलता। मैं ये सामान्य से अगर देखूँ ना सर, ये परमपिता, ये देखिए अडर इसको कहते हैं। अब कोई गाय का अडर भी शर्मा जाए,
सही बिल्कुल सर।
ये देखो आप, किसी गाय का अडर भी शर्मा जाएगा मालिक की दया से।
बिल्कुल सर।
और कहीं से भी टूटा हुआ नहीं है, एक पॉइंट भी कोई कमी निकाल दे, हम ये कहते हैं कि हमें खड्डा खोद के गाड़ दो।
और सर अभी इसको
हमारा अभ्यास ये है। आज में ये है गोविंद जी, GP साहब कंसेप्ट।
जी।
और देखा जाए तो कई लोगों के लिए तो ये नासमझी वाला कंसेप्ट है, और अगर इसको ध्यान से देखें तो इसमें कई लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, जो मुझे सीखने को मिला।
जैसे? जी। जैसे?
ये हमारी चंपा गोट है।
जी।
अल्लाह ताला के रहमो करम से और परमपिता परमात्मा की दया से इसने अपने जीवन के 27 लैक्टेशन पूरे किए। एक रिकॉर्ड, बहुत बड़ा रिकॉर्ड बनाया इसने।
तो बहुत बड़ी बात।
और हम चाहते हैं कि उस रबी, रब की दया से ये 30 लैक्टेशन कंप्लीट करे। 30 लैक्टेशन के बाद हम नहीं चाहते कि डिलीवरी करे, नहीं करवाना नहीं।
फिर आपको इसको क्रॉस नहीं करवाएँगे।
हम बूढ़ा शरीर है, वृद्ध शरीर बिल्कुल।
बिल्कुल।
ये देखिए मुंह में दांत नाम की कोई चीज़ नहीं है, देखो आप बिल्कुल घस गए हैं, देखो, ठीक है।
बिल्कुल सर। हाँ हाँ हाँ।
अब कुछ हाँ, ये इस बकरी से मेरी शुरुआत हुई।
तो ये आपकी पहली बकरी थी?
अब इसकी जो हाइट है वो देखिए आप, ये 34 हाइट की बकरी है।
ये कितनी हाइट है सर? चौंतीस की हाइट है ना?
हाँ, लेकिन आपको एक चीज़ नज़र आएगी, इस बकरी के अडर के अंदर आज भी, इधर आओ आप,
एक बार नीचे सर। जी। जी जी।
अडर में इतने लैक्टेशन होने के बाद भी आज भी समानता है।
ऊपर नीचे नहीं है।
हैं, हाँ, अडर का बिल्कुल कंप्लीट होना, अडर टूटता नहीं है।
जी।
तो ये जो है अडर का सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि हम कभी भी कोई बकरी का चुनाव करें तो अडर टूटना नहीं चाहिए।
बिल्कुल सर। जी। सही है।
और आज मतलब उस रब की दया से, उसके रहमो करम से मुझे चंपा ने वो नया हीरा दिया है जिसका अडर मैं दिल से चाहता था कि ऐसा अडर होना चाहिए, और वो मेरे फार्म पे तैयार हुआ।
मतलब इसकी जो बेटी है।
हाँ, ये हमारी दो किलो आठ सौ ग्राम दूध वन टाइम इसका रिकॉर्ड है मिल्क।
अच्छा। रिकॉर्ड है।
हाँ, जब इसका ऑर्डर आएगा ना ब्याने का, अट्ठाईस में लैक्टेशन देगी, तो मैं इसका वीडियो अब की बार ज़रूर दूंगा।
जी जी।
ये ब्याने से दो दिन पहले ऐसा हालत हो जाती है इसकी कि इसका उठना बैठना भारी हो जाता है।
वो थोड़ी एज में है ना सर उस वजह से।
हाँ, और अब आपको इसकी दो बेटियों से मिलाते हैं आपको, जो एक साथ पैदा हुई और पहली बार में उनके अंदर जो डिलीवरी गैप था वो करीबन था 20 दिन का, और अब की बार जो डिलीवरी गैप है वो मात्र पाँच या सात दिन का ही रहेगा।
तो अभी चले हम उसमें। जी। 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 अच्छा। अच्छा।
देखो कितना बड़ा योग है।
साथ में माँ बेटी का।
हाँ, दोनों बहनें हैं।
अच्छा बहनें हैं।
हाँ, इसकी बेटियां हैं दोनों।
और उन दोनों वो दोनों प्रेग्नेंट है ना सर?
हाँ, वो दोनों में एक ने बच्चा दिया, देखो एक का ये बच्चा पहला, सुल्तान की ब्लड लाइन।
अच्छा। अभी जो है ये सर ये मैं देख रहा हूँ आपके फार्म पे ये सुल्तान की जो ब्लड लाइन आ रही है वो कलर भी एकदम इसका इतना ऐसा आ रहा है।
हाँ देखो कान की लेंथ, चेहरा, पंच, शानदार कलर।
गाइस ये देखिए ये बच्चा और इससे पहले और उससे पहले मैंने एक का सितारा रख दिया है सर।
तो यूँ ही यूँ ही कोई नाम सुल्तान थोड़ी रखा हमने। सुल्तान जैसे फीचर्स होने चाहिए उसके अंदर।
फीचर्स बहुत अच्छे आ रहे हैं बच्चों में अभी।
अब जब ये ये जो ब्लड लाइन की हमारे पास गोड़ तैयार हुई, सुनो।
जी इसने भी बच्चा डाला ना।
हाँ अब इसकी देखो देखो, कान की लेंथ देखो आप, चेहरे का पंच देखो और सिरोही का कलर, भारी बकरी होगी तो अडर की जो साइज़ है वो बड़ी है, दूध की कैपेबिलिटी ज़्यादा है।
एक मिनट खड़ा होना जी।
अब ये जो अडर है ना, इस इस अडर को अगर मैं अगर सेलेक्ट करूँ तो मैं इस अडर को फिफ्टी परसेंट में ही चूज़ करूँगा।
हम्म। बिल्कुल सर।
कितना?
जी।
Fifty percent fifty percent number cut होते हैं।
अडर साइज़ में।
यहाँ ये बेहतर अडर नहीं है।
ये भी इतने है ना सर क्वालिटी दिख रहा है।
जी, हम बताएँगे ना अडर क्या बेहतर है।
जी।
नहीं है, अडर बेहतर नहीं है।
नहीं है।
पीछे से जब नज़र मारते हैं ना तो अदर अडर जो है ना, इधर से इधर लटकना नहीं चाहिए।
अच्छा।
ये देखिए, देख रहे हैं ना, अडर का इक्वल साइज़, थन इक्वल सब।
हाँ हाँ हाँ। सर
अब ठीक है, ये बकरी बढ़िया बकरी, कान की लेंथ अच्छी, गर्दन बढ़िया, हाइट अच्छी, लेंथ अच्छी, सब कुछ है।
उसकी बेटी है सर और उसकी इसकी हाइट बड़ी है सर। हाँ।
बच्चे क्वालिटी के पैदा कर रही है।
जी।
आपका ये पर्पज हल हो रहा है। लेकिन अडर में जहाँ तक जब हम प्रोग्रेस करते हैं तो अडर में कहाँ प्रोग्रेस होती है तो यहाँ आता है मैटर।
बिल्कुल। अब वो नेक्स्ट तो इसकी बहन है।
हाँ अब इसकी जो बहन है, सेम डेज़ पैदा हुई, इसका नाम सांवली।
वो देखेंगे। जी। अच्छा ये सांवली है।
हाँ चंपा की दो बेटियाँ, सांवली, एक का नाम सांवली, एक का नाम रानी। अब सांवली के पहले ब्यावत में एक बच्चा हुआ था और अब की दूसरी लैक्टेशन में इसने तीन बच्चों को जन्म दिया।
जी। अभी इसके तीन बच्चे हुए हैं जो अभी बाहर बकरी खड़ी थी।
देखो, ठीक है।
ठीक है। सांवली के ना?
हाँ सांवली के एक ये, हाँ एक ये,
एक ये है एक वो बाहर आया था और एक ये है ना? सर ये इसको एक बार हाथ में लीजिए ना सर मैं एक, एक बता रहा हूँ।
ठीक।
ये इसमें कलर देखो सर इसका।
अब ये तो ये तो डाबर,
इसका भी नाम हो गया।
हाँ इसका नाम हो गया ना डाबर।
अच्छा मेल फीमेल कितने हुए सर?
<coughs> दो मेल हुए, एक फीमेल हुए, ठीक है।
जी। ओके।
पंच देखो, कान की लेंथ देखो, ठीक है।
वही तो मैं तो ये ये हाइट लेंथ करने वाले वही बच्चे हैं सर क्वालिटी। अभी इसके चलने के स्टाइल से कमर की लचक सर इसकी कमर की लचक ये मतलब आँखों से अगर कोई आके देखेगा ना।
ये चीज, ये दस तारीख को डिलीवरी हुई थी। हाँ ये सब चीज बताता है, मतलब ये दस तारीख की चार बजे डिलीवरी हुई।
अच्छा ये रिकॉर्ड भी है अपने पास।
हर चीज का रिकॉर्ड। दूसरा वो,
बिल्कुल। एक वो बच्चा है जो वो माँ के पास गया।
ठीक है, ये डाबर है, ठीक है, उसका नाम पप्पू, और तीसरी ये रूपा।
अच्छा। जी। रूपा डाबर और पप्पू।
हाँ ये रूपा, ये बच्ची है फीमेल। कलर देखो, बिल्कुल सुनहरा गोल्डन कलर, ठीक।
गोल्डन कलर वही चमकीला कलर है।
अब हम बात करते हैं अडर का सबसे बेहतरीन क्वालिटी जो मैंने अपने जीवन में आज तक नहीं देखा।
जी।
और मैंने जब चर्चा की कई किसानों से तो उन्होंने कहा कि सर मान गए,
जी। अच्छा।
कुदरत कोई हमें कोई नायाब चीज़ दे दे तो उसका शुक्रिया अदा करो।
सही बात है सर।
इससे बेहतर अडर, ये देखिए बकरी, इसका पंच देखो आप।
जी। फर्स्ट में पंच।
हाँ माँ का बॉडी फिगर लिया, वो अपने मेल पे गई थी, ये अपनी माँ पे आई।
जी। जी। बिल्कुल।
ठीक है, अब इसका अडर देखो आप, कहीं से भी गुथा हुआ अडर देखो आप, मिल्क वेन देखिए इसकी आप, ये देखिए आप कितनी मोटी, जैसे भैंस की मिल्क वेन होती है ना, हैवी वाली, वो चीज।
जी। हैवी हैवी वाली।
अब देखिए कुदरत ने इसके अंदर एक चीज और नया बख्शी, इसके शरीर पे करीबन आठ आठ नौ नौ इंच के बाल हैं।
जी, जी, जी। जी।
ठीक है, मतलब अडर को ढकने का
एक मिनट रुको।
को एक चीज देखो क्या दी, ये डिलीवरी पीरियड पे घंटा दो घंटा तीन घंटे में ये डिलीवरी करेगी, हाँ बिल्कुल देगी।
अच्छा अब बच्चे देगी।
अब देखो इसके शरीर पे यहाँ नॉर्मल बाल है, देखो अडर को छुपाने के लिए कुदरत ने क्या पैदा किया, देखो बाल का ये गुच्छा, राइट।
हम्म हम्म हम्म।
और ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये अडर की अगर क्वालिटी देखनी ना, आप इधर आओ मैं दिखाता हूँ।
सर जी, जी। हाँ, हाँ। जी, जी।
गाय भैंस भी शर्मा जाए मालिक की दया से।
बाय।
कुथिया थन, ये देखो अडर रिकॉर्ड बनेगा इसका मालिक की दया से। पहले लैक्टेशन में इसने अपनी माँ का, भी माँ का दूध है दो किलो आठ सौ ग्राम, इसने बनाया था हमारे सवा दो किलो, और मुझे इसकी पूरी उम्मीद है ये चार किलो दूध बनाएगी, क्योंकि इसकी सिस्टर सवा तीन किलो पे है, जिसको मैं अडर क्वालिटी में फिफ्टी परसेंट ही नंबर देता हूँ।
जी, जी। अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। तो ये कितने किलो में आ जाएगी यार?
हमें अगर उस पर भरोसा है रब पे पूरा, ये चार किलो दूध की रिकॉर्डेड बकरी बनेगी हमारी।
जी। और सर फिर इसको रिकॉर्ड करवाएंगे सर कहीं?
मैं इसका रिकॉर्ड करूंगा दूध।
ये सर ये जो है इसको आप हमारे जो बकरी वाले हैं तो वहाँ पे कुछ है क्या सर ऐसे रिकॉर्डेड बकरियों का?
ये जैसे क्या है, ये रानी और दांत देखो आप, देखो कितना फ्रेश दांत की बकरी है, देखो आप नया दांत, छह दांत, देखो आप कितना फ्रेश छह दांत की बकरी।
ब्लड लाइन वही तो मैं देख रहा हूँ कि मतलब कि ये बकरियां अगर गए फार्म पे आके अगर ये देखेंगे ना सर।
सॉरी सॉरी छह दांत नहीं सर, आठ हो गए कंप्लीट। ये देखो
हाँ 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 एक बार वापस दिखा दो। हाँ आठ हो गई।
आठ दांत की कंप्लीट फ्रेश बकरी, न्यू सेकंड लैक्टेशन तैयार।
दूसरी बार बच्चे देने वाली है
हाँ केवल दूसरी बार बच्चा, हाइट में, लेंथ में, गर्दन में।
सर। तो सर इसके बड़े बच्चे आते ही मतलब
वहां अब कहते हैं ना कि लोग सिरोही में पंद्रह इंच कान नहीं है, हम नाप देंगे भाई सिरोही के अंदर पंद्रह इंच कान है हमारे हैं, कान का फीता लिया हो, हाइट में, दूध में।
है, है उसके है बिल्कुल है, है।
हमने अब हमने यहाँ प्रयास यही किया कि हम बेहतर अडर कैसे बनाएं।
जी।
मुझे जो गुथवा थन की मेरी बड़ी चॉइस थी, गुथवा थन, बेहतर ये चीज़
जी। जी। गुतवाथन भैंसों में होता है?
गाय के।
गाय के गाय के हाँ।
देसी जो हमारी थार पार का नस्ल, गिर गाय का जो नस्ल है ना, हमारी जितनी भी देसी ब्रीड है, जिसके अंदर दूध की सबसे बेहतर क्वालिटी मिलती है ए टू प्लस जिसको बोलते हैं।
जी जी। जी जी।
A two sorry A two plus तो ए टू गाय का दूध में मिलेगा, देसी गाय में, बकरी के दूध में ए टू प्लस मिलता है।
ए टू बहुत चल रहा है सर वो।
बकरी को तो कुदरत ने सबसे नयाब चीज़ दी है।
बकरी का दूध तो वैसे भी पौष्टिक है।
अब ये देखो, अडर देखो आप, कहीं से भी किसी भी तरह से लूज नहीं है, एक पॉइंट भी।
अगर इसकी टांग उठा के अगर अब आप दिखाओगे ना ऐसे तब इसकी साइज़ पता चल जाएगी।
हाँ। ये देखो ना आप, ये देखो आप, अडर देखो आप।
ये देखो भाई ये साइज़ देख लो आप एक बार।
अडर का मैंने अपने जीवन में आज तक इतना बड़ा बड़ा साइज़ नहीं देखा।
बहुत अच्छा है।
और कलर देखो आप, बिल्कुल लाल सुरख।
अब इसका दो टाइम का दूध क्या है एवरेज?
नहीं नहीं, ये तो हमारी भैंस है, यूँ मान लो।
अच्छा।
एक टाइम में मुझे इसका रिकॉर्ड करना है मालिक की दया से चार किलो।
तीन चार के जी
इसकी सिस्टर ने सवा तीन किलो रिकॉर्ड कर लिया हमारे पास।
वो पॉसिबल था?
पॉसिबल है हमारे पास प्रैक्टिकल, लाइव मिल्किंग कर सकते हैं हम, सवा तीन किलो नाप लो भाई, कांटा तोल दे देंगे हम,
प्रैक्टिकल अच्छा। तो सर ऐसा होगा कि अपन लाइव जब ये बच्चे बच्चे दे दे उसका एक महीने बाद अपन ये करते हैं।
देगी इसका लाइव मिल्किंग कराएँगे आपको। हाँ, पंद्रह दिन बाद में, बीस दिन बाद में लाइव मिल्किंग कराएँगे, लाइव मिल्किंग देंगे इसकी और बहुत बेहतरीन देंगे इसको।
बीस दिन एक लाइव मिल्किंग हो जाएगी मतलब कि एक प्योर हम्म हम्म, जी।
मेरे, मेरा मकसद ये था कि इस वीडियो बनाने का, मैंने अपने जीवन में अब तक जो बकरियाँ देखी है, हजारों बकरियाँ आई है, हजारों बकरियाँ, मैंने इससे बेहतर अडर नहीं देखा।
जी सर। जी।
अडर टूट जाएगा, थन की साइज बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, बहुत ज़्यादा मोटी हो जाएगी।
सही है। और वो
जो गुथवा थन बोलते हैं, बिल्कुल जिसकी धार बराबर, थन का एक इंच भी इधर से उधर नहीं होना और बिल्कुल बॉडी को टच होके बेहतर से बेहतर अडर, और फिर शरीर को मेंटेन करना, इसको कहते हैं ब्लड लाइन, इसको कहते हैं मदर लाइन और इसको कहते हैं ब्रीड लाइन।
वो ये है। सही बात। तो सर आप जो
और सारे गुण किसी किसी पशु में मिलते हैं एक समान, हर पशु में ये गुण नहीं मिलता।
सही।
मैं ये सामान्य से अगर देखो ना सर, ये परमपिता, ये देखिए अडर, इसको कहते हैं।
जी।
अब कोई गाय का अडर भी शर्मा जाए,
सही एक बिल्कुल सर।
ये देखो आप, किसी गाय का अडर भी शर्मा जाएगा मालिक की दया से, और कहीं से भी टूटा हुआ नहीं है, एक पॉइंट भी कोई कमी निकाल दे, हम ये कहते हैं कि हमें खड्डा खोद के गाड़ दो, हमारा अभ्यास ये है इस बारे में।
बिल्कुल सर। और सर अभी इसको आप इनको क्रॉस कब करवाते हैं बड़ी बकरी बनने पे?
नहीं, मेरा, मैं जब ये बकरी भी आएगी, मैं तीन महीने से पहले किसी भी हालत में क्रॉस नहीं करने दूँगा।
हम्म हम्म हम्म।
तीन महीने से पहले मेरी बकरी क्रॉस नहीं होगी।
Sir moral of the story बता दीजिए कि क्या है क्वालिटी और क्या आप समझाना चाहते हैं?
देखिए क्या होता है, पुरानी एक कहावत है, करत करत अभ्यास के जड़मती हो सुजान, रसरी आवत जात के शिल्पे परत निशान।
सही है।
समझ गए? आपका अभ्यास ही आपको उसमें सक्षम बनाता है। देखो मैं बताता हूँ GP सर, इस ब्रह्मांड में जितनी भी नॉलेज है ना गोट फ़ार्मिंग इंडस्ट्री की,
जी। जी।
उस नॉलेज में मेरा जो योगदान है वो इस मिट्टी के कण के बराबर भी नहीं है।
जी। सही बात है।
मैं इस गोट साइंस का एक विद्यार्थी हूँ।
पर सर आप तो बहुत मतलब
सुनो सुनो, मैं इस गोट साइंस का एक विद्यार्थी हूँ और मैं अभी भी सीख रहा हूँ।
सर ये तो आपका बड़प्पन है कि आप बोल रहे हैं, बाकी आपके
कोई व्यक्ति ये कहता ना, कोई व्यक्ति ये कहता ना कि मैं सब कुछ जानता हूँ, I know everything, मुझे ये मिल गया, ये नहीं, उस रब दी मर्ज़ी के बगैर भाई साहब पत्ता नहीं हिला।
सही बात है। सही बात।
मैं क्या कर रहा हूँ, चंपा जो मेरी बकरी है वो रब की मर्ज़ी नहीं होती तो वो अट्ठाईसवें लैक्टेशन के लिए तैयार ही नहीं होती।
जी। नहीं होती सर, अभी तक भी वो एक हष्ट-पुष्ट है।
उससे मेरे मेरे जो रब का है ना बड़ा शुक्रिया अदा करें हम, उसका इतना अच्छा स्वास्थ्य है, उतने अच्छे नयाब हीरे हमारे उसने फार्म पे पैदा किए, ये उसकी रब की मर्ज़ी है।
सही बात। सर इस साइज़ की बकरियाँ अपने पास कितनी हैं ये?
करीबन है तीस बकरी अपने पास।
ये साइज़ है ना इसमें?
हाँ, इससे भी बड़ा साइज़ मिलेगा।
तो सर ये मतलब इससे भी बड़ा साइज़ है?
हाँ,
इससे बड़ा साइज़ मतलब कि वो वाली है ना, खड़ी है।
वो खड़ी आपके सामने।
बिल्कुल। तो ओवरऑल जानवर कितने हो गए सर अब अभी अपने पास?
अपने पास 250 प्लस चल रहे हैं अभी।
टोटल? मतलब
250 बड़े एनिमल्स, छोटे हाँ। बच्चे काउंट नहीं करते हैं, 30-40 बच्चे छोटे भी हो सकते हैं।
अब 9 सेक्शन तो आपने इसमें बना रखे हैं सर।
हाँ, नौ सेक्शन बना दिए, एक सेक्शन 30 एनिमल्स का है।
30 एनिमल का है। और बाकी तो आपके वो ईद की पर्पज़ से रेडी हो रहे हैं बाकी बकरे, वो एक अलग ही सेगमेंट है पूरा।
<coughs> वो अलग। ईद के ऊपर तो बहुत अलग कंसेप्ट देंगे हम बहुत जल्द आपको।
जी। वो अपने को ईद का क्या है 24 का है ना?
हम्म,
224
तो वो चीजें जो है ना वो जीवन की इंपॉर्टेंट है जी।
गाइस
आज ये डिलीवरी करेगी हंड्रेड वन परसेंट, सिस्टम इसका पूरा है।
जी। अच्छा मैं ये कह रहा था, काफ़ी भाई जो है जैसे कि ये जो मल्स हटाना अभी, तो पहले गर्भ मतलब बच्चा निकाल देते हैं जैसे, कि अब ये निकलने वाली है, बकरी परेशान होगी, वो गलत है।
हम्म, ना ना।